नवस्कार आश्तिक देख रहे हैं आप साथ आपके मैं हूँ अर्पितारा सबसे पहले बड़ी ख़बर के साथ शुरवात कॉलकता कांड में आज जबर्दस हल चल है एक और आरोपी संजेर रॉय का पॉलिग्राफ टेस्ट चल रहा है CBI के टीम और एक्सपर्ट यहां जेल में जू पकरने वाली मशीन से उसका सामना करवा रही है वहीं दूसरी और दरिंदिगी जो है वाल जो अस्पताल जहां हुआ वहाँ पर करेक्शन को लेकर ताबरतोर शापे मारी हो रही है CBI टीम पूरू प्रिंसपल संदीगोश के घर भी तलाशी लेकी नजर आई करीब 6 गंटी की रेट के बाद एक टीम चली गई उसरे टीम अब भी घर में मौजूद है दूसरे डॉक्टर्स और अस्पताल में संदीगोशी टीम ने रहे देवाशीष सोम और संजय चापे डाले गए हैं CBI ने 15 ठीकानों को भी खंगाला है तो कॉलकता में आज CBI का ताव बरतोर आक्शन सुबह 6 बज़े से चापे मारी चली 15 जगाओं पर अलगलग जगाओं पर तलाशी हुई पूर प्रिंसपल संदीगोश के आवाज पर भी चापे मारी हुई है ये तीन दस्वीरे भी आपके सामने संदीगोश का पॉलीग्राफ टेस्ट अब देखना होगा कि क्या राज वो गलते हैं आज संजैर रॉय का पॉलीग्राफ टेस्ट के प्रक्रिया इस वक्त चल रही है वहीं करेप्शन के केस में भी चापे मारी चल रही अब करेप्शन पर चोट और चापे मारी संदीगोश के घर पर सीवाई की टीम पहुची प्लिकिन परिवार और देश इस वक्त इंसाफ का इंकजार कर रहा है कल छे का पॉलिग्राफ टेस्ट वहीं आज संजेराय का पॉलिग्राफ टेस्ट हो रहा है आरोपी संदीग की बाइग भी जब्त की गई सीवाई ने आज सुबे छे बजे ही संदीगोश के घर पर दस्तक दी डेड़ घंटे जजार के बाद दर्वाजा खोला गया उसके साथ ही दो सीने डॉक्टर्स के घर भी छापे मारी हुई पूरोव वाइस प्रिंस्पल अक्तर अली की शिकायत पर केस सीब्याई को सौपकिया था जिस अस्पताल में लेड़ी डॉक्टर का गद्र हुआ उसी अस्पताल में होती थी धांदली उसी अस्पताल में पैसे का बड़ा हेर फेव छात्रों से वसूली के संगीन आरो टिंडर से लेकर डेट बोड़ी तक में खेल अपसी ब्याई खोलेगी हर राज खोलकाता रेप और मर्डर कान की जाँच अब गहरी होती जा रही है जिस लेड़ी डॉक्टर का रेप करकी कतल किया गया उस केस की जड़ें और भी जगों पर मिल सकती है वो मामले खुलकर सामने आ सकते हैं जिनका नाता इस डॉक्टर के गतले से हो सकता है ममतल सरकार ने धांदली की जाँच के लिए एसाइटी बनाई थी लेकिन हाई कोट ने कहा कि ये मामला भी सी ब्याई को ही जाँच ना चाहिए और अब रविवार की सुबाजे सी ब्याई एक्शन में है सी ब्याई ने तावर तोड़ 15 जगों पर छापी मारी कर दी है हर जगा तलाशी हो रही है ये पूर प्रिंसिपल संदीब घोश का घर है जहां करफचन केस की चार्च के लिए सुबा ही सी ब्याई पहुँच गई संदीब घोश पर ही करफचन की आरोप है दो बार उनका ट्रांसफर भी हुआ था लेकिन रसूक के भूते वो आरजी कर अस्पताल में ही बने रहे और ये आरजी अस्पताल के फॉरंसिक मेडिसिन से जुड़े डॉक्टर देबा शीश सोम का घर है जहां सी ब्याई टीम ने छापा मारा है सी ब्याई से पहले करफचन और वित्ती धांद्री की चार्च का काफी कुछ काम एसाइटी ने कर भी दिया था देखिए किस तरह कल ही एसाइटी ने वित्ती धांद्री की सबूत और दस्तवेज ले जाकर सी ब्याई को सौपे थे उनके करफचन के अगेंस्ट में है उनके मैल प्रैक्टिस के अगेंस्ट में है और कुछ स्काम था जिसके अगेंस्ट में मैंने कंप्लेंड लगा है था आज मैंने हाई कुट में केस भी फाइल किया है पायमेडिकल विस्ट का जैसे डेट बॉडी का जैसे टेंडर दे करके कमिशन लेना चात्रों को फेल कराना फेल करके पैसे लेना और जैसे इल्लीगल जो इस्ट्रॉल क्योस्क है ये सब बेने गयर टेंडर वगरा के रेंट पे देना तो इस तरह का बहुत सारा इर्रेगुलर्टीज है इसमें डेट बॉडी भी एक है तो मैं चाहता हूँ कि इसकी इंक्वाइरी हो उचे लेबल में और उनको सजा मिले और उनका ये रैकेट जिए इसका परदा फास्ट हो करप्शन केस की चांच में जो लोग शक के खेरे में हैं उनमें संती घोष, देबाशी सोम और संजे वशिष्ट है विद्धी धांद्री को लेकर जिस रफ़तार से एक्शन हो रहा है और जिस तरह से हाई कोटनी की मामला सीब्याई को सौपा उससे कई सवाल पैदा होते हैं मसलिन क्या अस्पताल में ऐसा कुछ गलत हो रहा था जिसकी जानकारे पिरित लेडी डॉक्टर को थी क्या अस्पताल की धांद्री को छुपाए जा रहा था? क्या रास खुरने के टर से लेडी डॉक्टर को रास्टे से हटाया गया? क्या अस्पताल की धांद्री का इस रेप और मडर की से कोई गहरा नाता है? सारे आरोपों के केंदर में है संजय खोश जिन से 9 दिन में 100 घंटे से ज़्यादा की पोश्ट आज हो चुकी है Bureau Report आज तक किसे एक्षिन मूड में दिख रही है सी बिल्कुल अर्पिता दिखिया आज कोलकाता में एक तरप प्रेसिडिंसी जिल का अंदर आर्जिक और हॉस्पिटल की महिला डॉक्टर हत्त कांट की जो एक लौता आरोपी है संजय रॉय को अभी पॉलिग्रफ टेस्ट की जा रही है पहने दो बजए ये टेस्ट शुरू ही ते अभी भी चल रही है प्रेसिडिंसी जिल का अंदर क्योंकि संजय रॉय इस वाक्त प्रेसिडिंसी जिल में ही है जुडिशिल कास्टुडी में और दूसरे तरफ बेले घाटा में कोलकाता की जो बेले घाटा एरिया है इस एरिया पे डॉक्टर संदीब घोष की मकान है इस वक्त मेरा मौझूदगी है बेले घाट एरिया में मेरे पीछे जो मौकान दिख रहे आपको चाठतला ये चाठतला मौकान डॉक्टर संदीब घोष का है जो कि आरजी कोर हास्पिटल की पूर्ब अधक्ष उनी का घर है यहीं घर में रहते थे डॉक्टर संदीब घोष आज सुवस पौने 8 बजे पौने 7 बजे CVA की टीम संदीब घोष की नाम से बुलाया गया लेकिन किसी ने ना दर्वाजा खुला ना किसी ने बाहर आया इसके बाद एक घंट दस मिन रुकने के बाद इंतजार करने के बाद संदीब घोष खुद निकल के आया घर से CVA टीम के साथ बादचीत क्या संदीब घोष ने CVA टीम स पहुचा और तब से सुबा आठ बजे से अभी सारे साथ गंटे हो चुका है उनके घर के अंदर चापे मारी जारी है सीवे के टीम के तरफ से चापे मारी चल रही है लेकिन अरजीक और हॉस्पिटल की जो हत्तकान हुई थे जो बलतकार और हत्तकान उस केस में नहीं जो भ्र प्रसाशन में उनके काफी सरे कॉंटेक्स रहने के वाज़े से उनके खिलाब कोई जाज नहीं की गई इसके बाद बंगाल की प्रसाशन के तरफ से एक चार सदस्य की सीट बना गया था लेकिन कोलका तकी उच्चनायले ने इस सीट से जाज सीवे का हाथ में सौब दी असी देखार के सिलसिले में इस वक्त चापे मारी जारी है यह जो घर है संदीप गोश्की यहाँ पर पिछले सारे साथ घंटे से चापे मारी चल रही है अगे क्या योजना और दिखती है किस तरह अभी इस जाच की कडियां जुड़ती हुई नजर आूरी देगे इस वक्त सबसे बड़ी पहलू जो सुलजानी की कोशिश CBI के और से हो रही है वो ये है क्या ये एक वक्ती ने किया है ये रेप और मर्डर या इसके पीछे दूसरे लोगों का भी involvement है कोल्काता पुलीस ने एक विक्ती को रिस्क किया है संजय रोय और कोल्काता पुलीस का ये डावा है कि संजय रोय ने अपना जो गुना है वो कुबूल कर लिया है उनके सामने हाला की हाई कोट नहीं यह केस को सौप दिया है CBI को CBI अब जांच कर रही है और यही कारण है कि संदीब घोष जो पूर प्रिंसिपल है आरजिक और मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल के उनका बयाँ और उसके साथ-साथ जो पीरिता है उनकी पैरेंस का बयाँ में कहीं ना कहीं उनको लग रहा है फरक है और यही कारण है कि सब जितने भी लोग है जो में क जो तीन या चार उनकी इंटर्न्स थे दोस्त थे उनके साथ काम कर रहे थे उनका भी पॉलिग्राफ टेस्ट हो चुका है तो इन सब का पॉलिग्राफ टेस्ट से CBI चाहती है कि कोई एक सुराग निकले क्योंकि एक हफ्ते से जाधा समय बीच चुका है CBI को जब से यह हैंड जो इस वक्त अभी भी प्रदर्शन कर रहे हैं वो यह कह रहे हैं कि जल से जल CBI इस केस को सुल जाए और उन्हें नियाय मिले, justice मिले अर्पितार तो सिल्हाल एक तरफ न्याय की भी मांग हो रही है, लोग सरकों पर उतर कर प्रोटेस्ट भी कर रहे हैं और जितना डिले हो रहा है, इतना लेट हो रहा है, उसको लेकर भी सवाल उखते हुए चले जारे हैं तो सिल्हाल किये जाएंगे। और इसी लिए CBI को सच की तह तक पहुँचने के लिए जूट पकड़ने वाली मशीनों का आसरा लेना पड़ रहा है इससे पहले शनिवार को संदीब घोश समय चार लोगों का पॉलिग्राफ टेस्ट किया गया, उनसे कई खंटे सवाल किये गए जबकि संदीब समय दो लोगों का पॉलिग्राफ टेस्ट आज किया गया पहले शनिवार को ही संदीब का पॉलिग्राफ टेस्ट किया जाना था लेकिन कुछ तक्नीकी खराबी के कारण संदीब का पॉलिग्राफ टेस्ट शनिवार को नहीं हो पाया था और अब सच का सामना करने की बारी संदीब रोई की है हाला कि संजे की वकील कह रही है कि वो पॉलिग्राफ टेस्ट के लिए इसलिए तैयार हो गया क्योंकि उसने कुछ नहीं किया है जिन किर्दारों का पॉलिग्राफ टेस्ट हो चुका है वो भी काफी एहम साबित हो सकता है हम आपको बताते हैं कि इनका पॉलिग्राफ टेस्ट क्यों किया गया प्रिंसिपल संदीब खोश का पॉलिगाफ टेस्ट इसलिए किया गया क्योंकि वो शुरू से ही शक के खेरे में है उनका टेस्ट इसलिए किया गया क्योंकि वो अस्पताल के मुखिया थे उनके बरताव और फैसले शक के खेरे में है तीन सवाल एहम है कब कैसे उनको वारदात का पता चला रिपोर्ट दर्ज कराने में देर और लापरवाही क्यों की सबूतों की रक्षा क्यों नहीं की बाकी चार डॉक्टरों का टेस्ट इसलिए हुआ क्योंकि वो उस रात मौके पर थे वो बड़ा सच और असलियत बता सकते हैं पीड़ता ने उनके साथ खाना खाया था उस रात क्या हुआ उस पर वो रोश्णी डाल सकते हैं एक वॉलिंटियर का इसलिए क्योंकि उसके पास काफी कुछ जानकारी है मामला इतना पेचीदा है कि कुछ लोगों को लगता है की पॉलिग्राफ टेस्ट से भी आगे जाकर जाच करनी होगी उधर पीड़ता के परिवार की हिम्मत भी तूट रही है उनको लगता है कि 10 दिन से CBI भी कोई ठोस नतीजान नहीं दे पा रही है जाहर तौर पर इस केस में जाच का सटीक नतीजा निकले ये पूरा देश चाहता है CBI की साक का भी सवाल है कोलकाता की डॉक्टर बिटिया को इनसाफ मिलना ही चाहिए और इसके साथ इस प्रतिष्ठित कॉलेज में बड़े स्तर पर कोई धानली चल रही थी तो उसका भी पूरा खुलासा होना चाहिए सुर्यागनी और अनिर्बान के साथ इंदरजीत कुंडू कोलकाता आज तक आरोपी संजेर राय को लेकर भी तमाम सवाल है लेकिन इस कांट का सबसे बड़ा राज़तार वही हो सकता है आज संजेर राय का जेल के भीतर पॉलिग्राफ टेस्ट हो रहा है कॉलकाता पुलिस में दावा किया था कि संजेर ने गुनहा कबूल कर रहा लेकिन पूरा सच शायद आज वालिग्राफ टेस्ट से सामने आ जाए कॉलकाता रेप कांट का सबसे बड़ा आरोपी और इकलौता वो शक्स जिसको इस केस में गिरफतार किया गया है संजेर रोई को लेकर तमाम सवाल हैं पुलिस के हवाले से खबरे आ रही थी कि उसने अपना गुनाह कबूल कर लिया है और खुद को फासी देने की बात कर रहा है लेकिन उसकी वकील पुलिस के दावे को ठुकरा रही है इस बीच कई सारे सवालों का जवाब आज CBI खुद संजेर रोई से चाने की वो भी छूट पकड़ने वाली मशीन के जरिये कोलकाता के प्रेसिडेंसी जेल के भीतर आज संजेर रोई का पॉलिग्राफी टेस्ट हो रहा है संजेर रोई वो किरतार है जिसके जवाबों के जरिये इस पूरी कुथी को सुलचाने में सबसे बड़ी मदद मिल सकती है कही न कहीं CBI को लगती है कि जितने भी लोग involved है जो main characters है इस पूरे मामले में रेप और murder case में जहाँ पे एक और ये prime accused है जिनका कुलकाता पुलीस का मानना है कि वही prime accused है और पुलकाता पुलीस ये कहीं रही है दावा कर रही है कि उन्होंने अपना जो crime है वो कुबूल भी कर लिया है उनका polygraph test करना है principle का polygraph test हो चुका है और उस रात जो victim है उनके जो दोस्त थे जिनके साथ उन्होंने समय बिताया था last जिनको दिखा गया था उनका भी polygraph test हो रहा है माता पिता से पूछताश हो चुकी है CBI के और कहीं न कहीं उनको लगता है कि जो versions है उसमें कुछ inconsistencies है और यही कारण है कि यह live detection test या polygraph test किया जाया है ताकि कुछ सुबूत कुछ सुराग उनके हाथ लगे क्योंकि एक हफ़ता बीच जाने के बाद भी CBI ये case crack नहीं कर पाई है political pressure भी बर रहा है पस्टिम मंगाल में इसको रहे कि काफी हलचल है राजनीत बन रही है और यही कारण है कि आ पॉलिग्राफ test कंड़क्ट करने के बाद CBI ये कोशिश कर रही है कि कुछ नया सुराग मिले जिससे आगे कारवाई किया जा सकी पुलिस अब तक संजय के खिलाफ कई सारे सबूत जमा कर चुकी है इसमें कुछ मौके से चुटाए गए हैं तो कुछ तकनीकी सबूत कल है CBI ने संजय रोई की बाइक को भी जप्त कर लिया यसे बाइक से वारदात की रात संजय रोई अस्पताल से निकला था और घर जाकर सोकिया था संजय को लेकर दावे हो रहे हैं कि उसके खिलाफ मजबूत सबूत हैं 8 और 9 अगस्त के दर्मियानी रात को अस्पताल में आने जानी के उसके हर तस्वीर कैद है सिसी टीवी ने उसकी हर हरकत को कैद कर लिया था और तीसरी मंज़िल पर उसकी मौजूद की वारदात के वक्त ही दिखी थी और रात तीन बजी के बाद वो अस्पताल से निकलते हुए भी कैमरे में कैद हुआ था संजय के खिलाफ पुलिस के पास जो सबसे बड़ा सबूत है वो है उसका ब्लूटूथ जो पेडित लेडी डॉक्टर के पास मिला था इसे पुलिस को ये साबित करने में मदद मिलेगी कि संजय ही वो शक्स था जो सेमिनार हॉल में मौजूद था ब्लूटूथ को पुलिस ने मुबाइल से जोड़ा तो घंटी संजय राई के फोन की ही बची पुलिस के पास संजय से जोड़े जो सबूत है उनमें ब्लूटूथ, बाइक, मुबाइल फोन और उसके कपड़े हैं कई लोगों के बयान भी संजय के बारी में जो पोलिस्रा रिकाउड कि हैं पुलिस कदावा है किसं अंचुया है कि मैने जोनाह किया है मुझे फ्वांसी देड़ों, हालग कि संजय की बुल्ला कि नाम काजे जाच्चे बैस तार पड़ती के आमी जाना पागोले हेर मोतुन ओई मुंदीर हे दीको दीक्षब काके बुल्बू दरो दरी मेदेर बुला ओडावेल तार परे निजे घरे भागवाने काचे बोशला हे भागवान कोथाई ग्यादो छेले ताब है कि जह बैसे कहिरें होड़े खायर के पहती के मतों फुल्बू जोल्जब ऐगाओ में बोशला नाम कल्याके बिंदेल तो अब पॉलिग्राफ टेस्ट से साफ हो सकता है कि संजहीं असली गुनेगार है या कोई और सुरेगिन और अनिर्बान के साथ इंद्रजीत कुंडू कोलकाता आज तक और अब आपको संदीब घोष के एक पड़ोसी की बास सुनवाते हैं जो बता रही है कि कितना रसूख था संदीब घोष का उसका आदत है थोड़ा बाजित करने से जो प्राब्लेम स्खाल्व हो सकता है वो उस पूलिस के तरह चल जाता है उनका यह तो उनका हैबिट हो उनका हैबिट यह है जो थोड़ा छोटा छोटा प्राब्लेम पूलिस का बास लेकर पूलिस और वो बोल सकता है लेकिन हम तो यह का रहने बाला इन बॉंड या यह गड़ानों